कहानी शुरू होती है और हम एक कॉलेज का सीन देखते हैं। वहाँ पर हम देखते हैं राका रंगीला को, जो कि एक बूढ़ी औरत को अपना चुसवा रहा होता है। लेकिन तभी बाहर एक भोसड़ी वाला ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगता है कि एक लड़का कॉलेज की छत से कूदने वाला है। अब देखते ही देखते वहाँ पर पुलिस वाले एंबुलेंस, फायर ब्रिगेड सभी पहुँच जाते हैं और उस लड़के को नीचे उतरने के लिए कहते हैं। लेकिन वो लड़का नीचे उतरने से मना कर देता है और कहता है कि मैं सुबह से हिला रहा हूँ, लेकिन मेरे लोड़े में से कुछ नहीं निकल रहा। अब बिना मुठ मारे ज़िंदगी जीने से बढ़िया है कि मैं मर ही जाऊँ। इसके बाद वो कूदने वाला होता है, लेकिन तभी वहाँ पर राका रंगीला भी पहुँच जाता है, जो कि पूरी तरह नंगा था। वो कहता है कि हमारी ज़िंदगी में कई बार ऐसा होता है कि जो हम करना चाहते हैं, वो हो नहीं पाता। अब तुम ही देख लो, तुम सुबह से मुठ मार रहे हो, लेकिन तुम्हारा निकल नहीं रहा। लेकिन इससे तुम्हें निराश नहीं होना चाहिए, तुम रोज ट्राई करते रहो और फिर देखना एक ना एक दिन तुम्हारा ज़रूर निकलेगा। अब राका रंगीला की इतनी महान बातें सुनकर भी वो चूतिया नहीं मानता और वहाँ से कूद जाता है। लेकिन नीचे पुलिस वालों ने उसे बचाने का इंतज़ाम पहले ही करा हुआ था, इसलिए वो उसे बचा लेते हैं। फिर हम देखते हैं कि राका रंगीला इस कॉलेज में काफ़ी फ़ेमस है और वो हमें बताता है कि मैं यहाँ पर पिछले सात सालों से हूँ। मैंने पढ़ाई में तो घंटा कुछ नहीं सीखा, लेकिन यहाँ रहकर मैं अपनी ज़िंदगी के बारे में बहुत कुछ सीख चुका हूँ। इसके बाद राका रंगीला अपने जिगरी दोस्त भूपेंद्र पुसिया से मिलता है, जहाँ पर ये दोनों राका रंगीला के असिस्टेंट का ऑडिशन लेने आए होते हैं। लेकिन ऑडिशन में एक से एक महान चूती और बावली गांड आते हैं, जिनको देखकर राका रंगीला के दिमाग का बोसड़ा हो जाता है और वो उनमें से किसी को भी सेलेक्ट नहीं करता। फिर वो अपने रूम में आता है और कहता है कि बहनचोद इस दुनिया को क्या हो चुका है? यहाँ तो एक से बढ़कर एक बावली गांड भरे हुए हैं। यहाँ ऐसा कोई बंदा मिल ही नहीं पा रहा जो मेरा असिस्टेंट बन जाए। तभी उसके रूम की घंटी बजती है और वहाँ पर एक लड़का आता है जो कि राका रंगीला के असिस्टेंट बनने का ऑडिशन देने आया था। फिर राका रंगीला उससे पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या है? तो वो बताता है कि मैं चंपक चमन चूतिया भोसड़ाबाद से। वो कहता है कि क्या? कहाँ से हो तुम? चंपक कहता है कि मैं बोसड़ाबाद से हूँ, जो झाटुस्तान के पास में है, और वहाँ से मैं एक एक्सचेंज स्टूडेंट हूँ। वो बताता है कि मैं यहाँ पर सिर्फ़ कुछ ही दिनों के लिए हूँ, इसलिए मैं अपने बचे हुए दिनों में आपका असिस्टेंट बनना चाहता हूँ। राका रंगीला पूछता है कि अच्छा तो तुम यहाँ पर क्या करने आए हो? जिस पर चंपक कहता है कि मैं यहाँ पर एक अमेरिकन लड़की को बजाने आया हूँ। मैं उसको हर पोजीशन में ठोकना चाहता हूँ, बस मुझे एक अमेरिकन लड़की मिल जाए जिसकी चूचियाँ बड़ी बड़ी हो और उसके नीचे एक भी झाट का बाल ना हो। जिसके बाद मैं उसे अपने घोड़े पर बिठाऊँगा और उसे ऐसे हिलाऊँगा ऐसे हिलाऊँगा कि मुझे मज़ा ही आ जाएगा। लेकिन उससे पहले मैं आपका असिस्टेंट बनना चाहता हूँ।
अब राका रंगीला उसकी बातों से इतना ज़्यादा इंप्रेस हो जाता है कि वो उसे अपने असिस्टेंट की पोस्ट पर रख लेता है। इसके बाद हम एक सुंदर सी लड़की को देखते हैं, जिसका नाम बब्बेश्वरी होता है और वो कॉलेज के न्यूज़ डिपार्टमेंट की एक जर्नलिस्ट होती है। वहीं उसका सीनियर उसे बता रहा होता है कि हमारे लिखे हुए न्यूज़ और आर्टिकल्स को अब कॉलेज का कोई भी स्टूडेंट नहीं पढ़ता। इसलिए अब हमें किसी ऐसे के बारे में लिखना होगा, जिसके बारे में पढ़ने से लोगों को इंटरेस्ट आए और वो उसके बारे में और जानना चाहें। बब्बेश्वरी पूछती है कि वो कौन है, जिस पर सीनियर बताता है कि उसका नाम है राका रंगीला। वहीं दूसरी तरफ़ हम राका रंगीला को देखते हैं, जो कि चंपक के साथ अपनी राम प्यारी पर बैठकर कॉलेज आता है। फिर वो लोग बास्केटबॉल का मैच देखने जाते हैं, जहाँ पर उनके कॉलेज के प्लेयर्स बुरी तरह हार रहे थे। तभी ब्रेक के दौरान राका रंगीला चुपके से उनके लॉकर रूम में पहुँच जाता है और उनको कहता है कि भोसड़ी वालों, तुम लोग ये क्या कर रहे हो? तुम सभी अपने हाथों को जरा तेज चलाओ, जैसे तुम अपना घोड़ा हिलाने में चलाते हो। और तुम तो इतने काले हो कि भैंचोत रात को दिखते भी नहीं होगे, लेकिन फिर भी तुमसे एक भी बॉल बास्केट में नहीं डाली जाती। इसलिए अब ध्यान से सुनो, तुम्हें कैसे भी ये मैच जीतना ही होगा, क्योंकि अगर तुम ये मैच जीत जाओगे तो कॉलेज की सभी लड़कियाँ तुम्हारा घोड़ा लेने के लिए तुम्हारे पास आएँगी। अब उसकी ये दमदार स्पीच सुनकर सभी प्लेयर्स को जोश आ जाता है, जिसके बाद वो अपनी गांड का पूरा ज़ोर इस गेम को खेलने में लगा देते हैं और फाइनली इस मैच को जीत जाते हैं। इसके बाद हम देखते हैं मांगीलाल मुर्दाबाद को, जो कि कॉलेज के सबसे अमीर और पढ़ाकू लोगों के ग्रुप का लीडर होता है। तभी उसके पास बब्बेश्वरी आती है, जो उसकी गर्लफ्रेंड होती है। वो उसे कहती है कि जल्दी चलो, हमें गचागच भी करना है। लेकिन मांगीलाल उसे कहता है कि डार्लिंग, मैंने तुम्हें साढ़े नौ बजे कहा था, लेकिन अभी सवा नौ ही बजे हैं, इसलिए तुम ऊपर मेरा वेट करो, मैं जल्दी ही अपना ये काम निपटा कर आता हूँ। जिसके बाद वो कुछ चूतियों को इकट्ठा करके उनकी रैगिंग लेने लगता है। वहीं दूसरी तरफ़ राका रंगीला एक पार्टी रखता है, जिसमें लड़कियाँ लड़कों के कपड़े पहनकर और लड़के लड़कियों के कपड़े पहनकर आए होते हैं। तभी वहाँ पर राका रंगीला का बाप भी पहुँच जाता है और सबसे पूछने लगता है कि मुझे राका रंगीला कहाँ मिलेगा। तभी एक चूतिया बताता है कि वो तो एक नंबर का कमीना है और जितने भी कमीने और भोसड़ी वालों की लिस्ट बनेगी, वो उनमें सबसे ऊपर रहेगा। इसी दौरान वहाँ पर चंपक आता है और उनको राका रंगीला के पास ले जाता है। वहीं जब उसका बाप राका रंगीला को देखता है तो वो शॉक्ड हो जाता है कि बेंचो ये साला छक्का कैसे बन गया। लेकिन तभी वहाँ से एक लड़की भी बाहर आती है, जिसको देखकर उसके बाप को थोड़ी राहत मिलती है। फिर वो राका रंगीला को डांटने लगता है और कहता है कि चूते तुझे यहाँ पर सात साल हो चुके हैं। अब तक तो तुझे दो बार ग्रेजुएट हो जाना चाहिए था, लेकिन तू तो अभी तक यहीं पड़ा है। राका रंगीला कहता है, लेकिन डैड, मैंने यहाँ पर बहुत कुछ सीखा है। तभी उसका बाप कहता है कि बस बहुत हुआ, तुम अपना सामान पैक करो और अभी मेरे साथ घर चलो। लेकिन राका रंगीला उन्हें मना कर देता है और कहता है कि नहीं, मैं यहीं रहूँगा अपने दोस्तों के साथ। अब उसका बाप इसके लिए मान जाता है, लेकिन वो कहता है कि अब से तुम्हारे दोस्ती तुम्हारी फ़ीस भरेंगे और अब से मैं तुम्हें एक पैसा भी नहीं देने वाला, जिसके बाद वो वहाँ से चले जाते हैं। अब राका रंगीला के पास तो चवन्नी भी नहीं थी, इसलिए वो कुछ टाइम मांगने के लिए प्रिंसिपल के पास जाता है और कहता है कि प्लीज़ मुझे थोड़ा टाइम दे दो, मैं जल्दी ही पैसों का जुगाड़ कर लूँगा। अब प्रिंसिपल भी इसके लिए मान जाती है, लेकिन इसके बदले वो कहती है कि तुम्हें मेरी जंग लगी मशीन में थोड़ा तेल डालना होगा।
जिसके बाद वो उसके साथ वहीं गचागच करना शुरू कर देती है। अब राका रंगीला पूरी तरह कंगला हो चुका था, इसलिए वो चंपक से कहता है कि सॉरी चंपक, लेकिन अब मैं तुम्हें कोई भी पैसे नहीं दे सकता, इसलिए अगर तुम ये काम छोड़कर जाना चाहते हो तो चले जाओ। लेकिन चंपक कहता है कि नहीं सर, एक सैनिक कभी भी अपने मालिक को छोड़कर नहीं जाता, जबकि उसे पता होता है कि वो मुसीबत में है। तुम चिंता मत करो, मैं तुमसे पैसे लिए बिना ही तुम्हारे साथ काम करूँगा। अब इससे खुश होकर राका रंगीला उसे एक डांस बार में ले जाता है, ताकि वो नंगी लड़कियों को देखकर अपना घोड़ा हिलाए और रिलैक्स हो जाए। लेकिन तभी वहाँ पर एक लड़की आती है और वो इतना ज़ोर से पातती है कि वहाँ पर तूफ़ान आ जाता है। अब उसकी पादने की शक्ति से चंपक इंप्रेस हो जाता है और कहता है कि हमारे देश में अभी तक औरतों में पादने की कला इतनी विकसित नहीं हुई है। फिर राका रंगीला उसे बताता है कि ये लड़की यहाँ पर बहुत टाइम से है और इससे पहले ये टीचर थी। तभी चमन कहता है कि काश मेरी भी टीचर ऐसी होती। अब ये बात सुनते ही राका रंगीला के दिमाग में एक आइडिया आता है, जिसके बाद वो एक ट्यूशन सेंटर खोलता है, जहाँ पर पढ़ाई में कमज़ोर लड़कों को वो नंगी लड़कियाँ पढ़ाई करवाने लगती हैं, जिससे लड़कों का फोकस पढ़ाई में ज़्यादा रहता है, क्योंकि जब वो लड़के क्वेश्चन का सही जवाब देते हैं तो वो लड़कियाँ उन्हें अपने बब्बे दिखाती हैं। अब राका रंगीला का ये कोचिंग सेंटर का बिज़नेस बहुत अच्छा चल जाता है और वो उससे बहुत सारे पैसे भी कमा लेता है। इसके बाद हम बब्बेश्वरी को देखते हैं, जो कि राका रंगीला के पास आती है। फिर वो उसे बताती है कि मैं एक जर्नलिस्ट हूँ और मुझे तुम्हारे बारे में जानकारी चाहिए। इस पर राका रंगीला कहता है कि मैं वैसे तो इंटरव्यू नहीं देता, लेकिन अगर तुम जैसी पटाखा लड़की मेरे लिए घोड़ी बन जाएगी तो मैं तुम्हें सब कुछ बता दूँगा। फिर वो उससे पूछता है कि तुम्हारे बॉयफ्रेंड का क्या नाम है, जिस पर बब्बेश्वरी कहती है कि उसका नाम मांगीलाल मुर्दाबाद है और वो एक बहुत बड़ा आदमी है। अब राका रंगीला उसे इंटरव्यू देने के लिए मान जाता है और कहता है कि आज रात को तुम मुझे दस बजे आकर मिलना। फिर रात को जब बब्बेश्वरी इंटरव्यू के लिए तैयार हो रही होती है, तभी वहाँ पर मांगीलाल आता है और उसे कहता है कि चलो जल्दी से गचागच करते हैं। लेकिन बब्बेश्वरी उसे मना कर देती है और कहती है कि मुझे दस बजे किसी का इंटरव्यू लेने जाना है, इसलिए मैं तुमसे बाद में मिलूँगी। इसके बाद वो राका रंगीला के पास इंटरव्यू लेने जाती है, लेकिन वहाँ पहुंचकर वो देखती है कि राका रंगीला तो सभी लड़कों को नंगा करके वहाँ पर रेस लगवा रहा होता है। फिर वो बब्बेश्वरी को देखकर कहता है कि तुम भी जल्दी से अपने कपड़े उतारो। बब्बेश्वरी उसे मना कर देती है और कहती है कि मैं ये सब नहीं करने वाली, मैं तो यहाँ पर सिर्फ़ इंटरव्यू लेने आई हूँ। फिर वो जैसे ही अपने सवाल पूछने लगती है, तभी राका रंगीला उसके सामने पूरी तरह नंगा हो जाता है। अब उसका बड़ा सा घोड़ा देखकर बब्बेश्वरी घबरा जाती है और वहाँ से भाग जाती है। फिर अगली सुबह चंपक उनके पास आता है और कहता है कि कॉलेज फ़ीस जमा कराने के लिए हमारे पास सिर्फ़ कुछ ही दिन बचे हैं और हमें अभी भी 1200 डॉलर्स की और ज़रूरत है। अब वो सभी पैसों के जुगाड़ के बारे में सोच ही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर एक बावली गांड आता है और कहता है कि सर सिर्फ़ आप ही हो जो हमारी मदद कर सकते हो। मैं हम है सबसे बड़ी बावली गांड ग्रुप का प्रेसिडेंट हूँ और इस मंथ हमारे ग्रुप की 75 एनिवर्सरी है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि उसकी पार्टी आप ऑर्गेनाइज करें और वो पार्टी ऐसी हो जिसको देखकर सभी लोगों की गांड फट जाए और वो ज़िंदगी भर उस पार्टी को याद रखें।
लेकिन राका रंगीला उसे मना कर देता है और कहता है कि सॉरी दोस्त, लेकिन मेरे पास टाइम नहीं है। लेकिन तभी वो बावली गांड अपनी जेब से नोटों की गड्डी निकालता है और कहता है कि बताओ क्या कीमत है आपके टाइम की। अब उन नोटों की गड्डी को देखकर राका रंगीला की आँखों में चमक आ जाती है और वो इसके लिए मान जाता है। फिर एनिवर्सरी वाले दिन राका रंगीला एक खतरनाक पार्टी ऑर्गेनाइज करता है और बताता है कि मेरे अंदर एक बहुत बड़ा टैलेंट है कि मैं बहुत अच्छी पार्टीज़ ऑर्गेनाइज कर सकता हूँ। अब राका रंगीला ने पार्टी तो शानदार रख दी थी, लेकिन तभी वो देखता है कि हम हैं सबसे बड़ी बावली गांड ग्रुप के सदस्य उस पार्टी को एंजॉय नहीं कर रहे थे। फिर वो उन लोगों के पास जाता है और कहता है कि भोसड़ी वालों, तुम लोग यहाँ पर अपनी गांड मरवा रहे हो और वहाँ पर इतनी सुंदर सुंदर लड़कियाँ किसी और के घोड़ों के साथ खेल रही है। जिसके बाद वो वहाँ पर दो लड़कियों को बुलाता है और कहता है कि इन दोनों के बब्बे बहुत बड़े बड़े हैं और इनको ऐसे लड़के चाहिए जिनके घोड़े भी बड़े बड़े हों। तभी वहाँ पर बब्बेश्वरी भी आ जाती है और कहती है कि मुझे तुम्हारा इंटरव्यू लेना ही है। लेकिन राका रंगीला काम में थोड़ा बिज़ी था तो वो वहाँ से चला जाता है। तभी उसके जाते ही वहाँ पर दो बावली गांड आते हैं और कहते हैं कि राका रंगीला ने तो बहुत शानदार पार्टी दी है और ऐसी पार्टी के लिए तो मैं उसे कई ज़्यादा पैसे दे देता। अब उन दोनों की ये बातें वहाँ बब्बेश्वरी भी सुन रही होती है, जिसके बाद अगले दिन वो न्यूज़पेपर में ये छाप देती है कि राका रंगीला एक पार्टी दलाल है और वो लोगों से पैसे लेकर पार्टी देता है। अब धीरे धीरे ये बात पूरे कॉलेज में फैल जाती है, जिससे राका रंगीला को बब्बेश्वरी पर बहुत गुस्सा आता है और वो कहता है कि इस साली बब्बेश्वरी ने तो मेरी पूरी इमेज खराब कर दी, मुझे तो विश्वास ही नहीं होता कि वो मेरे बारे में ये सब भी लिख सकती है। लेकिन कुछ ही देर बाद वो देखता है कि उसकी इस खबर से उन लोगों को लगातार कॉल्स आने लगते हैं, जो उन्हें मुँह मांगी कीमत देने को तैयार थे अपने यहाँ पर पार्टी करवाने के लिए। फिर चमन उसे बताता है कि इस लड़की की वजह से ही पूरा कॉलेज सिर्फ़ तुमसे ही पार्टी करवाना चाहता है, जिसका मतलब अब तुम्हारे पास पैसों की बाढ़ आने वाली है। अब ये सुनकर राका रंगीला खुश हो जाता है और वो बब्बेश्वरी को इंटरव्यू देने के लिए मान जाता है। वो कहता है कि कल रात एक फ़ंक्शन है, अगर तुम वहाँ पर आ जाती हो तो मैं तुम्हें इंटरव्यू दे दूँगा। फिर इसके बाद हम देखते हैं कि राका रंगीला एक से बढ़कर एक खतरनाक पार्टीज़ देने लगता है, जिससे उसके पास इतना पैसा आ जाता है कि वो अगले तीन साल तक भी यहाँ पर आराम से रह सकता है। तभी वहाँ पर भूपेंद्र पुसिया आता है, जो कि एक ट्यूब से गांजा मारने की कोशिश कर रहा था। तभी चमन उसे देख लेता है और उसे कहता है कि तुम्हें ये कहाँ से मिला? भूपेंद्र कहता है कि मुझे ये तुम्हारे सामान में पड़ा मिला, लेकिन इससे तो कुछ हो ही नहीं रहा। तभी चमन कहता है कि अबे चूतिए, ये गांजा मारने के लिए नहीं है, बल्कि इसमें तो मैं मुट्ठ मारता हूँ। वहीं दूसरी तरफ़ हम बब्बेश्वरी और मांगीलाल को देखते हैं, जो कि घचाघच मचा रहे होते हैं। लेकिन मांगीलाल का दस सेकंड में ही शीघ्र पतन हो जाता है, जिससे वो बब्बेश्वरी को संतुष्ट नहीं कर पाता। फिर जब वो उठकर वहाँ से जाने लगता है तो उसकी छोटी लुल्ली देखकर बब्बेश्वरी की हँसी छूट जाती है। फिर उसी रात जब राका रंगीला एक पार्टी में था तो उसे बब्बेश्वरी की चिट्ठी मिलती है, जो उसे आज रात अपने घर पर डिनर के लिए इनवाइट करती है। अब राका रंगीला को उसमें कुछ गड़बड़ तो लग रही थी, लेकिन वो फिर भी डिनर के लिए उसके घर पर चला जाता है। लेकिन वहाँ पहुँचने पर उसे पता चलता है कि वो चिट्ठी मांगीलाल ने भेजी थी, क्योंकि उसे पसंद नहीं था कि बब्बेश्वरी उसकी पार्टी में जाती है। इसलिए वो बड़े बड़े लोगों के सामने राका रंगीला को नीचा दिखाना चाहता था। अब वहाँ पर सभी बड़े बड़े डॉक्टर्स थे, जो उससे उसके फ्यूचर के बारे में पूछने लगते हैं। लेकिन राका रंगीला को तो कुछ पता ही नहीं था कि उसे फ्यूचर में क्या करना है, इसलिए वो टॉपिक को बदल देता है और उन सभी को गांजे का नशा करा देता है, जिससे वो सभी भंड हो जाते हैं और उल्टी सीधी हरकतें करने लगते हैं। फिर अगले दिन बब्बेश्वरी राका रंगीला से मिलती है और उससे कल रात के लिए माफ़ी मांगती है। इस पर राका रंगीला कहता है कि नहीं, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, सारी गलती तो तुम्हारे बॉयफ्रेंड मांगीलाल की है। अब राका रंगीला को मांगीलाल को सबक सिखाना था, जिसके लिए वो बहुत सारे क्रीम रोल्स मंगवाता है और उसके अंदर से सारी क्रीम बाहर निकाल देता है, जिसके बाद वो उस क्रीम रोल को अपने कुत्ते के पास ले जाता है और फिर उन रोल्स के अंदर अपने कुत्ते का मुट्ठ भर देता है। वहीं दूसरी तरफ़ हम मांगीलाल मुर्दाबाद को देखते हैं, जिसके घर पर एक पार्सल आता है, जिसके अंदर वही मुट्ठ वाले क्रीम रोल्स थे, जो कि राका रंगीला ने उसके लिए भेजे थे। अब उन क्रीम रोल्स को देखकर उन सभी के मुँह में पानी आ जाता है और वो सभी बड़े मज़े से उनको खाने लगते हैं। कहते हैं कि ये तो एकदम ताजे हैं और क्रीम अभी भी गरम गरम ही है। लेकिन जब उन्हें पता चलता है कि उनके अंदर क्रीम नहीं, बल्कि कुत्ते का मुठ डाला है तो उन लोगों की हालत बहुत ज़्यादा खराब हो जाती है। वहीं दूसरी तरफ़ राका रंगीला बब्बेश्वरी के पास जाता है और उसे कहता है कि मुझे पता चल गया कि मुझे फ्यूचर में क्या करना है। मैं पहले अपनी ग्रेजुएशन पूरी करना चाहता हूँ और मैं ये तुम्हारे लिए करना चाहता हूँ। बब्बेश्वरी कहती है कि अगर तुम्हें करना ही है तो अपने लिए करो, क्योंकि इससे तुम्हारी ही लाइफ आगे जाकर बेटर होगी। अब क्योंकि राका रंगीला बबेश्वरी को पसंद करने लगा था तो वो उसे अपने दिल की बात बता देता है कि मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। लेकिन वहीं उनकी ये बातें मांगीलाल की एक दोस्त सुन लेती है और फिर वो मांगीलाल को फ़ोन करके बता देती है कि तुम्हारी गर्लफ्रेंड अब राका रंगीला से प्यार करने लगी है। अभी जानकर मांगीलाल को बहुत गुस्सा आता है और वो राका रंगीला से बदला लेने के बारे में सोचने लगता है। फिर उसी रात राका रंगीला बब्बेश्वरी को फ़ोन लगाता है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि बब्बेश्वरी तो अपने मंगेतर मांगीलाल के साथ डिनर पर गई है, क्योंकि आज रात उन दोनों की एंगेजमेंट है। अभी सुनकर राका रंगीला का दिल टूट जाता है और फिर वो उसकी यादों में गम भरे गाने गाने लगता है। तभी उसकी एक दोस्त वहाँ पर आती है और उससे पूछती है कि क्या हुआ, तुम सैड क्यों हो? राका रंगीला बताता है कि पहले तो उस कुतिया ने स्टोरी के लिए मेरा इस्तेमाल किया और फिर उस गधे से शादी कर ली। अब राका रंगीला बहुत ज़्यादा दुखी था तो वो अपना गम मिटाने के लिए अपनी दोस्त के साथ ही गचागच करने लगता है। वहीं दूसरी तरफ़ हम बब्बेश्वरी को देखते हैं, जो कि मांगीलाल के साथ डिनर पर आई होती है। तभी मांगीलाल मौका देकर उसे प्रपोज कर देता है, लेकिन बबेश्वरी अब राका रंगीला से प्यार करने लगी थी, इसलिए वो मांगीलाल को मना कर देती है और वहाँ से चली जाती है। फिर वो वहाँ से सीधा राका रंगीला के पास जाती है, लेकिन वहाँ पहुंचकर वो देखती है कि राका रंगीला तो किसी और लड़की के साथ गचागच कर रहा होता है। अब ये देखकर बब्बेश्वरी का दिल टूट जाता है और वो वहाँ से चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ़ हम मांगीलाल को देखते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा गुस्से में था और वो कैसे भी राका रंगीला से बदला लेना चाहता था। तभी उसे एक आइडिया आता है और वो चुपके से राका रंगीला की पार्टी में बच्चों को भेज देता है। जिसके बाद वो पुलिस को फ़ोन करता है और उनको बताता है कि राका रंगीला की पार्टी में बच्चे भी हैं जो दारू पीकर भंड हो चुके हैं। अभी सुनते ही पुलिस वहाँ पर पहुँच जाती है और राका रंगीला से कहती है कि हमें खबर मिली है कि छोटे बच्चे यहाँ पर दारू पी रहे हैं। अभी सुनकर राका रंगीला हंसने लगता है और कहता है कि ऐसा तो हो ही नहीं सकता। लेकिन तभी उसकी पार्टी में से दो बच्चे नशे की हालत में बाहर निकलते हैं, जिसको देखकर पुलिस राका रंगीला को अरेस्ट कर लेती है।
अब ये बात कॉलेज तक भी पहुंच जाती है और कॉलेज वाले राका रंगीला को कॉलेज से निकालने का फैसला करते हैं। लेकिन जब राका रंगीला को अपनी सफाई देने का मौका दिया जाता है तो वो कहता है कि मैं इस कॉलेज से जाने के लिए तैयार हूँ, लेकिन मैं अपनी ग्रेजुएशन पूरी करके जाना चाहता हूँ, इसलिए प्लीज मुझे कुछ महीनों का टाइम दे दीजिए ताकि मैं अपने फाइनल एग्जाम देकर अपनी ग्रेजुएशन पूरी कर लूँ। अब कॉलेज के टीचर भी उसकी ये बात मान लेते हैं और वो उसे अपनी ग्रेजुएशन पूरी करने का एक मौका दे देते हैं। वहीं बब्बेश्वरी को भी पता चल जाता है कि राका रंगीला को मांगीलाल ने ही फंसाया है, इसलिए वो मांगीलाल से बदला लेने के लिए उसे जमाल गोटा पिला देती है, जिससे होता यह है कि मांगीलाल के पेट की माँ बहन हो जाती है, जिससे वो अपने फाइनल के एग्जाम नहीं दे पाता और एक मीटिंग के दौरान तो वो सभी के सामने ही टट्टी करने लग जाता है। वहीं हम राका रंगीला को देखते हैं जो अब मन लगाकर पढ़ाई करता है और अपने फाइनल एग्जाम देकर अपनी ग्रेजुएशन पूरी कर लेता है। फिर फिल्म के लास्ट सीन में हम देखते हैं कि राका रंगीला एक आखिरी कॉलेज पार्टी रखता है, जहां पर उसके डैड भी आते हैं, क्योंकि उन्हें भी पता चल चुका था कि राका रंगीला ने अपनी ग्रेजुएशन पूरी कर ली है। वो उसे कहते हैं कि मुझे तुम पर नाज है कि तुमने अपनी मेहनत से अपनी पढ़ाई पूरी की, जिसके बाद उन दोनों में सब कुछ ठीक हो जाता है। वहीं हम चंपक को भी देखते हैं, जो कि अमेरिकन लड़की को तो बजा नहीं पाया, लेकिन वहां पर उसे एक इंडियन लड़की मिल गई थी जिसके साथ वो आज रात को घचाघच करेगा। इसके बाद वहां पर बब्बेश्वरी भी आ जाती है और वो राका रंगीला से कहती है कि मैं भी तुम्हें पसंद करती हूँ, जिसके बाद वो दोनों एक दूसरे को चूसने लगते हैं और इसी के साथ ही ये फिल्म यहीं खत्म हो जाती है।